दोस्तो इन्सान ही नहीं बलकि केमरे की नजर से जानवर भी नहीं बच सकते और आज कुल जानवर के फणी वीडियो कुछ ज्यादा ही आने लग गये हैं और आज का वीडियो तो काफी मज़िदार होने वाला है तो हमारे साथ हसने के लिए तैयार हो जाएं साथ ही चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल न भूलें सबसे पहले देखी इन बंदरों को जिसमें एक बंदर की आँख में कुछ फंस जाता है तो इसका दूसरा साथ ही अपने जंगल के फ्रस्टेड बॉक्स को ले आता है और अपने दोस्त की आँख में फंसा कच्रा निकालने लगता है मानो इसने अपनी मेडिकल की पड़ाई एमस से की हो दोस्तों अब देखिए इस बिल्ली को जो रास्ते पर चुपचाप चल रही थी तबी एक डोगी उसके पीछे पड़ जाता है और डोगी को आते देख बिल्ली गाड़ी के नीचे चली जाती है लेकिन डोगी बहुंक कर अपने साथियों को बुला लेता है और जब यहाँ पर बहुत सारे डोगी कठा हो जाते हैं तो बिल्ली पहले अपने जान बचा कर भागती है लेकिन एक डोगी उसे दबोच लेता है फिर वह सोचती है कि मरने से पहले क्यों ना एक बहादूरी वाली कोसिस कर ली जाए जिसके बाद तो बिल्ली जासी की रानी ही बन गई और अकेली विल्ली इतने सारे कुत्तों पर भारी पड़ी दोस्तों वेसे तो पाल्टू बिल्ली कुछ खास काम नहीं करती लेकिन यह बिल्ली कुछ अलग है जिहां यह घर में केवल खाना खायने के बज़ाए अपनी मालकिन के बाग की कामों में भी हाथ बंटाती है जैसा कि आप देख रहे हैं कि कैसे यह नाखुन गिसने में माल और अब इस गोरिला को देखिए जिसे एक बच्चा हाई करता है लेकिन लगता है कि आज गोरिला का मौंड कुछ सही नहीं था जो उसके हाई का जवाब कुछ इस तरह से देता है दोस्तों आपने कुटे और बिल्यों को तो हाई हेलो करते हुए देखा ही होगा लेकिन अब आप देखिए एक गिर्गिट को जो सब के नमबर काटने में लगा हुआ है जी हाँ देखिए यहां गिर्गिट किस तरह से घर आये महमानों को हाथ हिला कर उनका दिल जीत रहा है इसके लिए यार वीडियो को एक लाइक तो बनता है साथ ही इस गाई को देखिए जो बड़े आराम से रास्ते पर चल रही थी जिसको स्यायद पता ही नहीं होगा कि इसकी वज़े से सडक पर गाड़ियों की लाइन लग चुकी है और यह लाइन भी छोटी मोटी नहीं है बलकि इतनी लंबी है कि चीन की दिवार भी स्यायद चोटी पड़ जाए इसमेल गोरिला के Пीछे ही पड़ा हुआ है जो बार-बार आकर इसे परिशान करता रहता है और जब यह तीसरी बार इसके पास आता है तो फिमेल गोरिला इस पर खुली कर देती है जिससे गोरिला के बाल खराब हो जाते हैं और फिर वह साइड में जाकर जेल लगा कर अपने बालों को ठीक करने लग जाता है तो दूस्तों आज का यह वीडियो आपको केसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह के सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिलकुल नहीं भूलें